दोस्तों, approach angle और departure angle का फ़ायदा बताता हूँ, ठीक है। देखिए मेरे सामने चढ़ाई है, अगर मेरी गाड़ी का approach angle और departure angle ज़्यादा नहीं होगा तो भैया मेरी गाड़ी आगे ढलान पे टच होगी। अब ऐसे में यहाँ पे अगर कोई सिडैन गाड़ी होगी, होंडा सिटी या कोई दूसरी सिडैन लंबी गाड़ी, तो उनका approach angle और departure angle कम होता है, जिसकी वजह से इतने से भी ढलान पे ना गाड़ी टच होने के सबसे ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं। तो इसीलिए कभी भी गाड़ी परचेज करें तो भैया पूछें उनसे कि approach angle और departure angle कितना है। यही एक चीज़ है जो हम बहुत इग्नोर कर देते हैं और ध्यान नहीं देते हैं, और बाद में हमको इसका पछतावा होता है, क्योंकि इंडिया में आपको सड़कें पता ही हैं, सड़कों से ज़्यादा गड्ढे हैं। तो हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखें। जय हिंद।